नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. तुलसी का पौधा हर घर में होता है, जिसे हम विष्णु प्रिया भी कहते हैं। तुलसी किसी की रूठी हुई है तो फिर मुश्किल है, लेकिन तुलसी एक ऐसे वृक्ष है या फिर ऐसा देव वृक्ष है जो किस्मत को बदल देती है। यूँ तो तुलसी में बहुत सारे गुण हैं, लेकिन अगर तुलसी आपके घर में नहीं टिकता है, बार-बार सूख जाता है, इसका मतलब है आपके घर पर किसी तरह का कोई नकारात्मक ऊर्जा वास कर रहा है या फिर किसी ने कुछ कर दिया है। तुरंत ही शांति करवाइए। वैसे तुलसी के पौधा एक और ख़ास महत्व रखता है इसलिए भी क्योंकि आपके घर में कोई परेशानी आने वाली होती है तो पहले तुलसी ही जाती है। वैसे तुलसी का आध्यात्मिक महत्व भी है और इसके साथ ही घर में धन की कमी हो, व्यापार में घाटा हो रहा हो, कलह कलेश हो, जीवन में ज़्यादा परेशानी हो, नींद ना आए, तो ऐसे में तुलसी के बहुत सारे प्रयोग हैं। तो चलिए जानते हैं। सबसे पहली बात, अगर नींद ना आए तो चार पत्ते तुलसी के रोज़ तकिए के नीचे रखकर सोएं और अगले दिन इस पत्ते को आप पेड़ के नीचे मिट्टी में दबा दें। देखिएगा आपको नींद अच्छी आएगी। अगर आप कहीं घर से बाहर निकल रहे हैं, आप चाहते हैं हर कार्य में सफलता मिले, तो चार पत्ते तुलसी के लें, दो पत्ते चबाकर, चबाकर ही नहीं निगल कर आप अंदर कर लें और दो पत्ते अपने पास संभाल कर रखें। और तुलसी के पत्तों से हमेशा सकारात्मक ऊर्जा निकलती है, इसीलिए आपके कोई भी काम है वो काम पूरे हो जाएंगे। बाद में इन पत्तों को आप मिट्टी में दबा दें। तुलसी के जो पत्ते हैं ना, उनसे निकलने वाली तरंग आपको निगेटिव एनर्जी से भी बचाता है और मानसिक टेंशन से भी बाहर निकालता है। वैसे अगर घर में परेशानी हो तो तुलसी का जड़ थोड़ा सा निमंत्रण देकर ले आइए और गंगा जल से धोकर गुरुवार के दिन पीले कपड़े में लपेटकर बाह में धारण करें तो नौकरी व्यापार की मुश्किलें दूर होती है, घर में बरकत होती है। अगर घर में किसी की नज़र लग गई हो तो तुलसी के पत्ते और सात काली मिर्च लेकर उन पर से उबार लें और इस फिर इसको कहीं मिट्टी में दबा दें। ऐसा करने से उनका नज़र दोष उतर जाता है। तुलसी के दो पत्ते अगर सुबह खाना आप बनाते हैं किचन में तो भात बनाने के समय उस पतीले में डाल दें, तो ऐसा करने से एक तो घर में सकारात्मक ऊर्जा आएगी, दूसरा सबका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, घर का कलह क्लेश भी समाप्त हो जाएगा। बहुत सिंपल है। लेकिन तुलसी का पत्ता अगर आप रात सोने के पहले अपने सर पर रखकर सोते हैं या नाभि पर रखकर सोते हैं तो भगवान स्वप्न में दर्शन जरूर देते हैं। फिलहाल विदा लेंगे, धन्यवाद।